हलो फ्रेंड्स मैंसल डॉक्टर जयन्ट फ्रम दिवरिश्या रोगयम सनस्तान और आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा कोकुनट से होने वाले कुछ अमेजिंग हेल्थ बेनफिट्स के बारे में दोस्तो सबसे पहले मैं आपको बता दू कि नारेल की तासीर थंडी होती है यह हमारे शरीर को बलप्रदान करता है साथ ही धातु को भी पुष्ट करता है अगर आपको कोई हेल्ट ऑनिक की जरूरत है जो कि आपके मसल इस्टैमन और एनरजी को बढ़ाए तो आप अपने खाने में कोकोनट का इस्तमाल करें लेकिन यह पशने में भारी है तो जिन लोगों की अगनी मन है वो इसका कम सेबन करें आयरवेद में से वस्तिशोधन करने वा लगा गया है अगर आपका यूरिन ठीक से नहीं होता आपको बार- अगपन है वजन कम हो रहा है ठकान बहुत जादा रहती है नीन नहीं आ रही है और अगर आपकी कफ प्रकरती है साथ ही वेड बढ़ता जा रहा है आलस रहता है तो इसका सेवन आपको कम करना चाहिए क्योंकि इसकी वज़ा से आपको कफ संबंदित रोग हो सकते हैं अगर अगर आपको खून की खराबी से कोई बिमारी है तो उसमें भी आप इसका यूज कर सकते हैं अगर आपको बार बार पानी पीने के बाद भी प्यास नहीं हुचती है तो आप नारियल पानी को पूरा दिन थोड़ा-थोड़ा करके पीएं जिससे कि आपको सारे नलुकर ठाद वाद को फिस्तरृवब से कुछकशन और थाकान को भी कम करता है नारियल तेल को केशegen का गया है यह आपके बालों को न्यूटिशन परवाइड करता है जिससे कि आपके बालों की अच्छी ग्रोंग्रों सके इसकी तासीर थंडी होने के कारण ये आपके हाथ पैरों में होरे जलन को भी कम करता है अगर आपके मुँँ में चाले हो गए हूं तो आप 5 ml नारेल के तेल को 5 में तक मुँँ में भर कर रखें और फिर बाहर कर दें ऐसा करने से मुँँ के चाले में आराम मिलेगा सो फ्रेंड्स ये थे कोकोनट के कुछ हेल्फ बेनिफिट्स उमीद करता हूँ कि इन्फोर्मेटिव वीडियो आपके लिए हेलफ़ लई ही होगी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हुआ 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 है